नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। Paris Olympic 2024 से विनेश फोगाट बाहर हो गई हैं। सपना टूट गया है पूरे हिंदुस्तान का, लेकिन सपने के साथ साथ सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि आखिर विनेश फोगाट के साथ ये सब कैसे हो गया, आखिर कहां थे उनके कोच, क्यों उन पर ध्यान नहीं दिया गया, क्यों उनके बारे में नहीं सोचा गया, क्यों उनके वजन को कैसे बढ़ा दिया गया, आखिर एक पहलवान के साथ इतनी बड़ी लापरवाही कैसे कर दी गई। जो पहलवान गोल्ड मेडल जीतने वाला था, जिस पहलवान के हाथ में गोल्ड मेडल आने वाला था, देश का भविष्य था, उस पहलवान के साथ इतनी बड़ी लापरवाही कैसे हो गई, आखिर इसका असली गुनाहगार कौन है, यह इस वक्त सवाल खड़े हो रहे हैं। क्योंकि विनेश फोगाट के साथ तीन आ, जो थे वो कोच उनके पास थे जो फेडरेशन के दिए हुए थे, एक कोच उनका अपना पर्सनल कोच था, उसके बाद अलावा विनेश फोगाट खुद भी प्रोफेशनल रेसर रेसलर हैं, वो खुद जानती हैं कि क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। उसके बावजूद विनेश फोगाट का कैसे वजन बढ़ गया, वे ओवरवेट कैसे हो गई, कैसे उनका एकदम अचानक कुछ ही घंटों में वजन बढ़ गया, ये इस वक्त सवाल है। और जाहिर तौर पर सवाल खड़े भी होने चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से विनेश फोगाट का सपना टूटा है, ये केवल सपना नहीं टूटा है, पूरे हिंदुस्तान का दिल टूट गया है विनेश फोगाट के इस आ, फैसले के बाद, जिस तरीके से विनेश फोगाट बाहर हुई। लेकिन जैसे विनेश फोगाट बाहर हुई हैं, अलग अलग तरीके के बयान सामने आ रहे हैं, राजनीतिक जगत की बात कर लीजिए, खेल जगत की बात कर लीजिए, तमाम लोग जो है वो बयान दे रहे हैं। अब विजेंद्र सिंह जो पूर्व बॉक्सर रहे हैं, विजेंद्र सिंह का एक बयान आया है जाहिर तौर पर विनेश फोगाट के इस बाहर होने के बाद, और विजेंद्र सिंह ने जो बोला उसके बाद सवाल खड़े होते हैं। आ, आप चाहे उसके बाद में मतलब ओलंपिक के फेडरेशन की बात कर लीजिए, क्योंकि जो नियम है उस नियम में क्या होना चाहिए, क्या एकदम बिल्कुल सटीक ये नियम है कि भाई साहब अगर किसी खिलाड़ी का 10 20 50 ग्राम वजन भी ज्यादा होगा तो बाहर कर दिया जाएगा। अब पहले एक बार बयान देख लेते हैं क्या बयान आया है विजेंद्र सिंह का, उसके बाद में चर्चा करेंगे। विजेंद्र सिंह ने कहा है कि भारत और हमारे पहलवानों के खिलाफ बड़ा षड्यंत्र है, उन्हें 100 ग्राम का वजन कम करने के लिए कुछ वक्त दिया जाना चाहिए था, हमने पहले कभी किसी एथलीट के साथ ऐसा होता नहीं देखा है, यह विजेंद्र सिंह का कहना है। और जाहिर तौर पर यह बयान एक लिहाज से बिल्कुल ठीक भी है, क्योंकि यार पहले कभी ऐसा होता नहीं है कि फाइनल में जाकर कोई पहलवान वेट की वजह से बाहर हुआ हो। अगर वेट की वजह से बाहर होना होता है तो पहले ही हो जाता है खिलाड़ी, फाइनल में जाकर आप कुछ घंटे पहले आप पहलवान को बाहर कर रहे हैं, ऐसा होता नहीं है। और इसमें कोई ज्यादा वजन भी ज्यादा नहीं था, 50 ग्राम बताया जा रहा है, तो 50 ग्राम वजन को कम करने के लिए वक्त भी दिया जा सकता था। आप किसी पहलवान के खिलाफ इतने स्ट्रिक्ट कैसे हो सकते हैं, कैसे हो सकते हैं किसी पहलवान के खिलाफ इतने स्ट्रिक्ट नियम कैसे बना सकते हैं? तो ओलंपिक 2024 में जाहिर तौर पर सवाल खड़े हो रहे हैं जिस तरीके से भारतीय खिलाड़ियों के साथ हो रहा है, इस पर बहुत बड़ा सवाल है। तो आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि वास्तव में विनेश फोगाट को कुछ वक्त देना चाहिए था? क्या वास्तव में उन विनेश फोगाट के साथ गलत हुआ है?
कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा, क्योंकि पूरा हिंदुस्तान अपनी इस बेटी के साथ खड़ा है। Thank you very much.